ये है OnePlus Nord CE 3 Lite 5G जो कि आपको 20,000 के अंदर देखने को मिलेगा। सैमसंग और आईफोन के बाद OnePlus का नाम काफी ज्यादा फेमस है, तो इसी वजह से काफी सारे लोग OnePlus के स्मार्टफोन को परचेज करना चाहते हैं और ये आपको 20,000 के अंदर भी देखने को मिल रहा है। जो इससे पहले आपको CE 2 Lite देखने को मिला था वो काफी ज्यादा बिक्री हुई थी, साथ ही में CE 3 Lite भी काफी ज्यादा फेमस है, बट इसके अंदर आपको काफी सारी प्रॉब्लम देखने को मिलेंगी। मैंने इसकी पहले ही अनबॉक्सिंग कर दी है, अभी मैं इसका रिव्यू करने वाला हूं और बताने वाला हूं क्या आपको स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए, आपको क्या प्रॉब्लम देखने को मिलेंगी, क्या इसकी अच्छी बातें हैं और इसकी क्या रियलिटी है। आपको सिर्फ इन सिक्स पॉइंट के अंदर समझ आ जाएगा OnePlus Nord CE 3 Lite 5G आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। फर्स्ट डिजाइन, अगर हम यहाँ पर इसके डिजाइन एंड लुक की बात करें तो बाहर से काफी अच्छा प्रीमियम देखने को मिलता है। ओवरऑल जो उसका लुक है वो भी काफी ज्यादा बढ़िया है, बट ये आपको प्लास्टिक के अंदर देखने को मिलता है, इसी वजह से आपको थोड़ा बहुत हल्का भी देखने को मिलता है। तो प्लास्टिक की वजह से थोड़ा बहुत यहाँ पर डिसअपॉइंट हो जाते हैं काफी सारे लोग, बट ओवरऑल ये भी काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलेगा। अगर आप यहाँ पर इसे Camera के बम्प को देखोगे वो थोड़ा आपको ज्यादा सा बाहर सा देखने को मिलता है, बट फिर भी काफी ज्यादा बढ़िया हो जाता है। बट एक दिक्कत आपको देखने को मिलेगी, इसके अंदर आपको अलर्ट स्लाइडर देखने को नहीं मिलता है। जो OnePlus के स्मार्टफोन होते हैं उनका जो खास बात होती है वो है उसका स्लाइडर, बट इसके अंदर कोई भी स्लाइडर देखने को नहीं मिलेगा, जो इसकी काफी ज्यादा बड़ी कमी हो जाती है। बट एक चीज बढ़िया देखने को मिलेगी, इसके अंदर आपको 3.5 mm का जैक देखने को मिलेगा। बट मोस्टली लोग आजकल वायरलेस को ही यूज कर रहे हैं, बट 3.5 mm जैक से स्लाइडर काफी ज्यादा बढ़िया होता, बट इन्होंने इसके अंदर ऐड ही नहीं किया है। बट ओवरऑल ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। सेकंड Camera, जो OnePlus के स्मार्टफोन को परचेज करते हैं Camera भी वो देखते हैं। अगर आप इसके Camera को देखोगे तो ये बाहर से दिखने में तो काफी अच्छे लग रहे हैं, बट ये अंदर से उतने अच्छे नहीं है। बैक में आपको तीन Camera का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि 108 MP plus 2 MP plus 2 MP का होने वाला है। जो 108 MP का है ये तो आपको काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलेगा, बट आपको जो 2 MP और 2 MP का देखने को मिलेगा ये आपको मैक्रो और डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा, जो कि इतना खास नहीं है। साथ ही में फ्रंट में आपको 16 MP का ही देखने को मिलता है, जो कि ठीक ठाक हो जाता है जैसे बाकियों का देखने को मिलता है। बट इसकी एक और दिक्कत देखने को मिलेगी, इसके अंदर आप 4K video को रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे और आप सिर्फ 1080p तक की ही वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे, वो भी 30 FPS के अंदर। तो ये दिक्कत हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर जो आपका स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर देखने को मिलेगा ये 4K को सपोर्ट ही नहीं करता है, तो Camera इतना ज्यादा खास देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आपका टारगेट सिर्फ Camera है तो ये सिर्फ Camera वालों के लिए नहीं बना है, इसके अंदर आपको और भी चीज देखनी पड़ेगी। बट Camera के अंदर आपको काफी सारे और फीचर भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि डुअल मोड देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको AI का फीचर भी देखने को मिल जाता है। साथ ही में जो उसकी फोटोज हैं वो भी काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलेगी। बाकी जो Camera है वो ओवरऑल इतना खास तो नहीं है, बट आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। और इस हिसाब से यहाँ पर कुछ फोटोज भी हैं जो कि काफी अच्छी आप क्लिक कर पाओगे, तो Camera भी ठीक ठाक देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको 20,000 के स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता है, बट उस क्लास का देखने को नहीं मिलेगा जैसा OnePlus के बाकी बड़े स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता है। थर्ड परफॉर्मेंस, अगर मैं यहाँ पर इसकी परफॉर्मेंस की बात करूं, गेमिंग के अंदर कैसा है, BGMI के अंदर कैसा काम करता है, तो सबसे पहले इसके अंदर स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि एक एवरेज स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता है। जो आपको महंगे वाले और बढ़िया स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं जिनके अंदर गेमिंग बढ़िया होती है, उसके अंदर आपको ये वाले फीचर देखने को नहीं मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ स्नैपड्रैगन 695 देखने को मिलेगा, जो कि ठीक ठाक हो जाता है, बट इतना ज्यादा हाई लेवल का नहीं होने वाला है। मैंने यहाँ पर इसके अंदर गेमिंग भी की है और गेमिंग भी आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी। अगर मैं यहाँ पर BGMI की बात करूं तो एचडी तक को ही यहाँ पर आप प्ले कर पाओगे। एचडी से ऊपर तक के जो वर्जन है BGMI के अंदर वो इसके अंदर काम नहीं करने वाले हैं, बट गेमिंग आपकी काफी ज्यादा बढ़िया होने वाली है। इसके अंदर मुझे हीटिंग की भी दिक्कत देखने को मिली है गेमिंग के टाइम पे, जो कि आपको थोड़ी सी देखने को मिलती है, बट इतनी ज्यादा नहीं होने वाली है। ओवरऑल ये भी आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा। इसके जो एफपीएस है वो भी कई बार ड्रॉप होने वाले हैं, बट इसकी एक और खास बात है, यहाँ पर वो गेमिंग के लिए एक स्पेशल मोड देखने को मिलेगा, जिससे जो आपकी गेमिंग है वो ऑप्टिमाइज हो जाएगी और काफी ज्यादा बढ़िया काम करने वाला है। तो ओवरऑल ठीक ठाक देखने को मिलेगा, टॉप लेवल का देखने को नहीं मिलेगा। फोर बैटरी, तो बैटरी भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको पांच हजार एमएएच की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, जिससे इसका बैकअप काफी ज्यादा बढ़िया हो जाता है। इसके अंदर आपको पांच हजार एमएएच की बैटरी देखने को मिलेगी, बट जो उसका वेट है वो इतना ज्यादा हैवी आपको देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही में जो उसका चार्जर है वो आपको अस्सी वाट का देखने को मिलेगा, बट जो ये सपोर्ट करता है सिर्फ सिक्सटी सेवन वाट का ही ये सपोर्ट करने वाला है। बट इसकी एक और खास बात है, तीस मिनट के अंदर ही आपके मोबाइल को अस्सी परसेंट चार्ज कर देगा, जो कि काफी ज्यादा फास्ट होने वाला है। Five OnePlus and UI, OnePlus अपने यूआई एंड ओएस के लिए काफी ज्यादा फेमस है। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड तेरह का सपोर्ट देखने को मिलेगा और ऑक्सीजन ओएस तेरह पॉइंट वन का सपोर्ट देखने को मिलेगा। ऑक्सीजन ओएस की खास बात यह है, यहाँ पर आपको ब्लोटवेयर और एड्स देखने को नहीं मिलती है, बट इस वाले वर्जन के अंदर आपको एक ब्लोटवेयर देखने को मिलेगा, बट आप उसको डीएक्टिवेट कर पाओगे। बट ओवरऑल यहाँ पर आपको एड्स एंड ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेगी। काफी अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही में आने वाले दो साल के लिए आपको मेजर अपडेट देखने को मिलेंगे, जो कि दो अपडेट होने वाले हैं। साथ ही में तीन साल के लिए आपको सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलेंगे। तो इस चीज के अंदर भी काफी ज्यादा बढ़िया है। बट काफी सारे यूजर्स ने यह भी कंप्लेंट की है, और मेरे पास वन प्लस का एक और स्मार्टफोन है जो कि नोट टू है, उसके अंदर भी अपडेट लेट आते थे, तो शायद आने वाले टाइम में इसके अंदर भी कुछ ऐसा हो सकता है। तो अगर लेट वाली दिक्कत ना हो अपडेट के अंदर, तो ओवरऑल ये भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। सिक्स डिस्प्ले, अगर मैं यहाँ पर इसके डिस्प्ले की बात करूं तो ये आपको अमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती है, ये आपको एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलती है। बट बीस हजार के जो स्मार्टफोन है, एक दो ऐसे स्मार्टफोन है जिसके अंदर आपको अमोलेड देखने को मिलेगी, बट इसके अंदर नहीं दी है। बट यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सेवेंटी टू इंच की एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जो कि फुल एचडी प्लस में होने वाली है। साथ ही में एक सौ बीस एचजेड का रिफ्रेश रेट ये सपोर्ट करने वाली है। इस चीज के अनुसार ये काफी ज्यादा बढ़िया हो जाता है। साथ ही में मैंने इसे कुछ कलर्स भी देखे हैं तो ये काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिले हैं। और मैं इसके ब्राइटनेस की बात करूं, छह सौ अस्सी नीट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगी, तो मुझे स्क्रीन इसकी काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिली है। सो ये था OnePlus Nord CE 3 Lite 5G का रिव्यू। अभी लास्ट में जानते हैं वर्डिक्ट के बारे में, कैसा है ये स्मार्टफोन, क्या आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो जो वन प्लस के स्मार्टफोन थे वो काफी ज्यादा महंगे थे, बट अगर आप कोई भी वन प्लस का स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो ये आपके लिए बढ़िया हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर आपको ऑक्सीजन ओएस देखने को मिलता है और मोस्टली आपको सभी टाइप के फीचर भी देखने को मिलेंगे, बट कुछ कमी भी देखने को मिलेगी। जो वन प्लस की पहचान है वो है उसका स्लाइडर। इसके अंदर आपको कोई भी स्लाइडर देखने को नहीं मिलेगा, बट थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक देखने को मिलेगा।
अमोलेड डिस्प्ले यहाँ पर भी आपको देखने को नहीं मिलती है और थोड़ी Camera के अंदर भी आपको दिक्कत देखने को मिल जाती है, बट ओवरऑल उसकी फोटोज वो काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिलती है, बट आप 4K की वीडियोस को रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे। बट ओवरऑल जो उसका एक्सपीरियंस है, ओएस है, वो काफी ज्यादा बढ़िया हो जाता है। साथ ही में Camera भी ओके है, डिस्प्ले भी ओके है और सभी चीजें आपको ठीक ठाक देखने को मिलती है। तो चाहे तो आप इस स्मार्टफोन को परचेस कर सकते हो, बट इसके अलावा भी आपको एक दो और देखने को मिलते हैं, आप उसको भी ट्राई कर सकते हो। कमेंट करके आप कुछ भी पूछ सकते हैं। Thanks for watching.